शहर के केशव लॉज में शारीरिक संबंध बनाते हुए युवक की आकस्मिक मौत से जहां जनमानस स्तब्ध है, वहीं शहर के दर्जनों लॉज में चल रहे अनैतिक देह व्यवसाय की परत दर परत खुल नए नए राज उजागर हो रहे हैं, जो इस घिनौने व्यवसाय का असली सच बयां करता है। शहर के रिहायशी इलाकों के गली कूचों के साथ साथ खेत खलियान और मुख्य रास्तों पर धड़ल्ले से खुलते लॉज सारे नियमों को धता बताकर लॉज की आड़ में संचालक देह व्यवसायों को बढ़ावा देकर शहर की आबो हवा और संस्कृति के साथ खुलेआम खिलवाड़ कर रोजाना लाखों की माया काट रहे हैं। इस घिनौने व्यवसाय में शहर के कुछ स्वयंभू समाज सेवियों की लिप्तता के साथ ही स्थानिक अधिकारी और संबंधित अधिकारियों पर धोस जमाने हेतु छुटभैयाओं के साथ साथ कुछ लॉज संचालक क्षेत्र के कद्दावर नेता विधायकों के बड़े बड़े बोर्ड लॉज के प्रवेश द्वार पर लगाकर उनकी छवि भी जन सामान्य में बिगड़ने से तक नहीं चूकते। शहर के लॉज क्षेत्र में रहने वाले लोगों की माने तो सुबह पाँच बजे से शहर के लॉज में शालेय और विद्यालयीन छात्र छात्राओं का तांता लगा रहता है, तो वहीं शहर के हर लॉज में देह व्यवसाय में लिप्त चार छह युवतियां, महिला, यहां तक कि नाबालिग लड़कियां उपस्थित रहने की और लड़की पसंद करो और कमरे में जाओ का खेल धड़ल्ले से जारी होने की जानकारी निकल कर आ रही है। लॉज परिसर में रहने वालों ने अपना नाम आगे न आने की शर्त पर बताया कि सटवा माता क्षेत्र के केशव, सूर्या, संकेत आदि लॉज के साथ साथ अन्य लॉज में खुफिया रास्ते और ऐसे छिपे कैमरे हैं, जहां अचानक हुई कार्रवाई के दौरान इन्हें छिपाया या बाहर निकाला जाता है। तो वहीं लॉज संचालक, मैनेजर और दलालों के पास इस घिनौने व्यवसाय में लिप्त आस पड़ोस के गांव, शहर के साथ साथ मध्य प्रदेश की अनेक युवतियों के फोटो और कैटलॉग उपलब्ध होते हैं, जो पसंद हो वो वाला पल में उपलब्ध हो जाती है। लॉज के इस घिनौने व्यवसाय का यह एक सच बाहर निकल कर आ रहा है कि कुछ वर्ष पहले तक पाँच सात रुपए वाला मंजन और पच्चीस तीस रुपए के आयुर्वेदिक तेल बेचने वाले देखते देखते करोड़पति बन गए और शहर के साथ साथ अन्य शहरों में भी लॉज संचालित कर इस लॉज व्यवसाय के आड़ में इस देह व्यवसाय से रोजाना लाखों की माया जमा कर रहे हैं। यह बात किसी से छिपी नहीं है। शहर के हर लॉज की बारी से उचित जांच की जाए तो लॉज व्यवसाय के आड़ में शुरू जिसमें फरोशी के इस धंधे का काला सच और घिनौना रूप उजागर होते देर नहीं लगेगी। रिहायशी इलाकों के लॉज बंद किए जाए। स्थानिक बस स्टैंड क्षेत्र के सटवा माता परिसर के रिहायशी और मुख्य मार्ग पर स्थित ट्यूशन क्लासेस, दवाखाने आदि के करीब स्थित लॉज की मान्यता रद्द करने की मांग सामने तहसीलदार, उप विभागीय अधिकारी, पुलिस प्रशासन, जिला अधिकारी आदि से क्षेत्र के समाजसेवी और नागरिकों ने की, लेकिन अब तक स्थानिक प्रशासन कोई ठोस कदम उठाने में अब तक तो नाकाम ही सिद्ध हुआ है। समय रहते शहर के लॉज में चल रहे अवैध व्यवसाय पर नकेल ना कसी गई तो शहर के कई इलाके बदनाम गलियों के नाम से पहचाने जाने लगेंगे।
जिसकी शुरुआत सटवा माता मंदिर परिसर से हो चुकी है। साथ ही क्षेत्र में रहने वाले लोगों को अपने बच्चों की भविष्य का डर सताने लगा है और इस क्षेत्र में चल रहे लॉज की मान्यता रद्द कर उन्हें बंद करने की मांग उठने लगी है। सावनेर से INBCN news के लिए संवाददाता किशोर ढूंढेले की ग्राउंड रिपोर्ट।